आज आमी पॉंडी ग्रामस्त चत्रपती शिवाज महाराज यानकी शपत ये उन सामतों की दो पर्यंत मराठा अरक्षा नाला आतुन विरोग करना रे मराठा समाज याचा द्वेश करना रे देवेंद्र फड़न विश यंचा सरकेन नेते पार्टिय जन्ता पक्षा मदे आहे तो परंत कंचा पक्षा चा उमेद्वारा ला क्यों आ याचा पक्षा से युद्धी करून उबे रहना रे उमेद्वारा ना अमी कॉंडी ग्रामस्त कदी ही मतदां करना ना ही एक मराठा लाग मराठा जीतेंगे लडेंगे आरक्षन आमचा हका चा नाही कुणा चा पा हाचा चा नाही कुणा चा पाचा मराठा समझ आला पंडना से के ओभी सिप्णदा अरक्षन ज़े जिजाओ आज आमी कुंडी ग्रामस्तां जाओ दिन चेतरपती शिवाजी महारादालना साक्षिठेवु शपद गिटले कि जो परेंत महाराटा आरक्षाना जा विशे संपत नाए आनी जो परेंत बाजयप मदी देविंदर पड़नी साय तो परेंत बाजयप ला आनी तेंचा कुटले मित्र पक्षाला, आमी मद्दान करनार ना किवाँ कुटले इस कारे करनार ना है, कारण अत्ता परेंत तिसरी वेला ही महाराटा समाजाला फसुने जी, कि इलेक्षन जे तोंड़ आरक्षन देने आनी इलेक्षन संपलेन अंतर तेंचा जवेक्ति जाओं पुटले इलेक्शन रहो देजिल्ला परशिर रहो देज़ पंचा समीती रहो देज़ विदान सभा रहो देज़ लोग सभा रहो देज़ बाज़ेपला मदन करनार नहीं लोकशाही मराठी आइकार पहा जागरूक रहा